नमस्कार आपके साथ मैं हूँ सबीना तामंग देशमुक आप देख रहे हैं कच्चा चिथा गाजा पर इसराइल की बंबारी को लेकर रूस ने बहुत कड़ा रुख अक्तियार कर लिया गाजा पर इसरेल के बंबारी ने अब अमारिका और रूस को आमने सामने लाकर खड़ा कर दिया रूस ने कहा कि पश्यमेशिया का ये यूद अब बाखी इलाकों तक भड़क सकता है सवाल ये है कि क्या रूस अब ऐसी जंग की वॉर्निंग दे रहा है जिसमें इसरेल विश्यू यूद का एपिसेंसर बन जाएगा एक तरफ गाजा में बंबारी चल रही है इसरेल का युद गाजा को पूरी तरह तबाह करने जा रहा है दूसरी तरफ इसरेल पर हमला करने के लिए लेबना, सीरिया और इरान की वोच तयार बैठी है और तीसरी तरफ अमेरिका की सेंट्रल कमांड का बेड़ा इसरेल को बचाने के लिए भूमध्य सागर में पहुँच चुका है ये अमेरिका का सबसे खतरनाग बेड़ा माना जाता है USS Ford योरप के आसपास तैनात रहकर उत्तरी अफरीका और पश्चिन एजिया में किसी भी वक्त बंबारी के लिए तयार रहता है अचानक इस एरक्राफ्ट में हरकत पढ़ गई है फाइटर एरक्राफ्ट लगातार लॉंच किये जा रहे हैं और इस पर तैनात स्पेशल पोर्स किसी भी वक्त ऑपरेशन के लिए लॉंच की जा सकती है गाजा में हालात बहुत नाजोख है इसरैल दिन रात बंबारी कर रहा है सैक्मों लोगों की मौत हो चुकी है पतला लेना चाहता है और यही वज़े है कि उसके बंब अब आम, नागरिक और हमास के बीच फर्क नहीं कर पा रहे है इस वक्त गाजा में जितनी भी इमारतें इसरैल की बंबारी में ढहती जा रही है वहां मलबे से बच्चों और बूरों की लाशे निकाली जा रही है ऐसी हर तस्वीर को देखकर फिलस्तीन का समर्थन करने वाले देशों में गुस्सा उबाल खा रहा है मरकज मालूमात फी वजारत तस्चहा इस्टिशाद 413 मौातिनन मिन हम 78 तफलन ववाहद और अरबईन सेड़ा बिल इदाफ़ा इला तस्जील 2300 जरीह सवाल है कि आगे क्या होगा तो इसका जवाब है जितनी मौत होगी गुस्सा दोनों तरफ उतना बढ़ता जाएगा पहले ही पूरी दुनिया में कोहराम मचा हुआ है दुनिया भर में गाजा को बचाने के लिए प्रदर्शन हो रहे हैं यह बगदाद है और यहां लोग हजारों की दादाद में सड़कों पर मिकल कर प्रदर्शन कर रहे हैं इसरेल के साथ साथ अमेरिका के खिलाब बेनारे बाजी हो रही है इरान के साथ साथ लिबनन में भी घाजा के लिए समर्कन तेज हो गया है बेरूत में फिलस्तीन और हिजबुल्ला का जंडा लेकर लोग सड़कों पर उता रहे हैं लेकर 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 रहे हैं लेकिन हालात तो इस्रेयल की अंदर भी बहुत नाजोग है सैक्नों लाशे उठाने के बाद इस्रेयल अब आर पार करना चाहता है और उसका टार्गेट है घाजा और वहां पर मौजूद हमास के अड़े लेकिन इस्रेयल को तीन तरब से बहुत बड़े युद्ध की धंकी आ चुकी है लेपनन की मिलीशिया हेजबुला ने कहा है कि वो इस्रेयल पर हमले के लिए तयार है इराक में इरान के समर्थन वाला मिलीशिया भी इस्रेयल को वानिंग दे चुका है सीरिया ने अंजाम भुगतने को कहा है तो वहीं मिस्र से लेकर सौधी अरब और कतर से लेकर तोर्की था घाजा को बचाने के लिए बहां की सरकारों पर दबाव बढ़ने लगा है ऐसे में बाइडन ने नेतनियाहू को फोन करके कहा है कि अमेरिका इसरेल के साथ है इसके बाद अमेरिका का सबसे बड़ा बेड़ा पूरवी भूमत दे सागर की तरफ रबाना कर दिया गया अमेरिका का ये बेड़ा अपने आप में किसी बड़ी नौसेना के बराबर है और इससे निपटना कई देशों के लिए मुश्किल हो जाएगा यही मैसेज देने के लिए अमेरिका ने अपने सबसे बड़ी फायर पावर इस्राइल के करीब तैनात करने का फैसला किया फोर्ड क्लास के करियर के साथ इस बेड़े की ताकत बहुत जबरदस्त है इसमें युएस निवी का ऐरक्राफ्ट करियर युएसस जेराल फोर्ड है जिसमें तिकोन देरेगा क्लास का मिसाइल प्रूसर है इसमें आरलेक बर्ग क्लास के चार मिसाइल डिस्ट्रॉयर है ऐसे बेड़े के साथ रसक के लिए सप्लाई शिप भी रहते हैं इस साथ में पानी के अंदर दुश्मन को रोकने के लिए एक परमाणू पंडुब्धी भी रहती है कोई दुश्मन नहीं चाहेगा कि उसके सामने ऐसी चुनोती खड़ी हो जाए यही भरोसा अमेरिका अब इस्रेयल को दिलाना चाहता है कि समंदर से उपरेशन चला कर अमेरिका सीरिया पर भी बंबारी कर सकता है लेबनन के बॉर्डर को भी सेनिटाइज कर सकता है इस वक्त ये केरियर इस्रेयल के खाजा के पश्चिम में भूमध्य सागर में तैनात रहेगा और वहीं से उपरेशन चलाएगा उसकी रेंज में लेबनन भी होगा सीरिया भी होगा तुर्की भी होगा और मिसर के आसपास का इलाखा भी होगा यहीं से ये इस्रेयल के एर स्पेस को सुरक्षित रखेगा और हमला भी कर सकता है ये सब ऑपरेशन अमेरिका के फोर्ड क्लास का करियर और उसके बीड़े में मौझूद बड़े बड़े डिस्ट्रॉयर पूरा कर सकते हैं ऐसा अमेरिका पहले इराक में कर चुका है उसने अफगानिस्तान में करके दिखाया है और इरान को भी वो लगातार धमकी देता रहा है इसरैल के लिए भी जिराल फोर्ड करियर को भीजना एक बड़ा युद्ध छेट सकता है दुनिया के सबसे बड़े एरक्राफ्ट कैरियर की ये किसी और देश के पास नहीं बलकि खुद अमारिका के पास है और ये कैरियर एक लाग टन का डिस्प्लेस्मेंट पैदा करता है भारत का एरक्राफ्ट कैरियर आएनस विकरांथ इससे आधे से भी कम वजन का है तो देखिए कितना वजन इसमें है यहाँ पर एक लाग टन का कम से कम यह है यूएसस जिराल्ड फोड की बात हम यहाँ पर कर रहे है और ये एक्राफ्ट कैरियर नुकलियर पावर से चलता है यानि इसकी रेंज अनलिमिटेड है और ये दुनिया में कहीं भी पहुँच सकता है यानि कोई भी कोना हो वहाँ पर इसको आराम से आसानी से पहुचाया जा सकता है क्योंकि नुकलियर पावर का यह इस्तिमाल करता है और ये एक्राफ्ट कैरियर 56 किलोमीटर प्रदिगंटे की रफटार से समंदर में चल सकता है ये एक कैरियर की बहुत अच्छी रफटार कही जाएगी बहुत बड़िया रफटार मानी जाएगी यानि कहीं पर भी ये 56 किलोमीटर प्रदिगंटे की रफटार से आसानी से पहुच सकता है और इस कैरियर पर करीब 39 सैनिक तैनात किये जा सकते है यानि कि दुश्मनों के लिए भी ये एक बड़ा टारगेट बन सकता है और अगर आगे की बात की जाए जो टेकनोलजी का इस्तमाल इसमें किया जा रहा है इस एरक्राफ्ट कैरियर पर 90 विमान और हेलिकॉप्टर तैनात यहाँ पर किये जा सकते है यानि कि जो सैनिक है उनको तो यहाँ पर तैनात किया ही जा सकता है इसके लावा 90 विमान और इसके अंदर हेलिकॉप्टर भी तैनात किये जा सकते है और इनमें 75 तो सिर्फ लडाकु विमान है और अभी इस aircraft carrier पर Super Hornet विमान तैनाथ है और इस पर F-35 Stealth Fighter भी operate कर सकते हैं और उनको पूरी तरह तैनाथ करने की तैयारी की जा रही है यानि आप समझ सकते हैं कि आखिर किस technology इससे ये last है और कैसे Super Hornet और F-35 लिडाको विमान जो है वो भी इसके अंदर तैनाथ किये जा सकत इसके लिए अमेरिका ने पूरा जोर लगा दिया है और इसराइल के हवाई अड़े पहले से ही एक्टिव है अमेरिका के वायू सेना से इसराइल को अब एक नई ताकत मिलेगी इसके लिए A-10 थंडर बोल्ट विमान भी है जो नीचे उड़ते हुए टैंकों के पूरे के पूरे दस्तों को खत्म कर सकता है इस विमान को फ्लाइंग टैंक भी कहते हैं जिस पर छोटे हत्यारों की गोलीबारी का वर्थ नहीं पड़ता इसके अलाबा अमेरिका के F-15 से लिहाजा मल्टी फ्रंट के लिए इसरेल की वायू सीना को ऐसे बहुत से विमानों की जरूरत पड़ सकती है जिसकी भरपाई अमेरिका की मदद से पूरी होगी F-35 का करीब रहना इसरेल के दुश्मनों को दूर रखने में मदद जरूर करेगा यह आपके सामने दुनिया का सबसे खतरनाक, सबसे डेंजरस फाइटर जेट F-35 है यह फिफ्स जनरेशन मल्टी रोल कॉमबैक्ट एरक्राफ भी है इस एक लड़ाकों विमान की कीमत एक हजार करोड रुपए के करीब है यह अमारिका का सबसे महंगा फाइटर प्लेइन है यह एक स्टेल्थ फाइटर जेट है जिसका साफ तोर पर मतलब हुआ यह कि रेडार इसे ट्रैक नहीं कर पाएगा जो रेडार की पकड़ में नहीं आएगा और इसकी बॉड़ी पर एक खास किसम की कोटिंग होती है जो कि रेडार तरंगों को एब्जॉब कर लेता है और इसके लावा इस फाइटर जेट का रेडार एवियोनिक्स और सभी सेंसर जो है वो बहुत मजबूत होते हैं और इसी वज़े से ये दूर से खत्रे को सेंस कर लेता है लेकिन इसके लावा इसकी क्या खासियत है पाइलेट का हेलमेट भी बहुत खास होता है जिसकी कीमत तीन करोर रुपए होती है देखें ये कॉक्पिट है और कॉक्पिट में पाइलेट जब बैठता है तो एक खास तरह का हिलमेट लगाता है जिस हिलमेट की कीमत कीमत तीन करोर रुपए के आसपास होती है इसरेल ने गाजा पटी को चंदूर की भटी में बदल दिया है इस वक्त भी गाजा पर स्ट्राइक हो रही है और अपनी टैंक आर्मी को आगे बढ़ाने से पहले इसरेल पूरी तरह हमास के बेस को खत्म करने में जुट गया लेकिन सच ये भी है कि गाजा में बंबारी से आ गाजा पटी को इसरेल ने आग की भटी बना दिया है पिछले 48 घंटे से लगातार गाजा पटी पर इसरेल के लड़ा को विमान बम बर्सा रहे हैं गाजा पटी के अंदर से लगातार धूआ और आग उड़ती देखी जा रही है एक तरफ इसरेल ने अपने मरकावा टैंकों को गाजा की तरफ रवाना कर दिया है और तूसरी तरफ दे टाइमस ओफ इसरेल अखबार के मताबिक गाजा पटी पर इसरेल के लड़ा को विमानों ने 800 ठिकानों पर बंबार्डिक की है इन हमलों के बाद पूरी गाजा पटी के अंदर चीफ पुकार मची होई है जो खबरें गाजा पटी के अंदर से आ रही है वो दिल दहला देने वाली है गाजा पटी से आए वीडियो ये दिखा रहे है कि वहाँ पर बड़े पैमाने पर लोग मारे जा रहे है हमास की सरकार का दावा है कि गाज़ा पट्टी के अंदर बच्चों की मौत भी हो रही है इस पूरे इलाके में जनासे पर जनासे निकल रहे हैं लोगों के पास वक्त ही नहीं है सोचने का कि वो आखिर करें तो क्या करें क्योंकि एक धमाका होता है इमारत किरती है और फिर भगदर के साथ ही रेस्क्यो आपरेशन शुरू हो जाता है और फिर जनासे उटने लगते हैं पूरे घाज़ा के अंदर इस वक्त यही मनजर नजर आ रहा है अधर इस वक्त यहीं है जो गाजा पट्टी के लोगों पर खहर बनकर ठूट रहा है गाजा पट्टी में लगबग 20 लाक लोग रहते हैं लेकिन इसरेल पर हमास का हमला इतना कूर और बयांकर था कि इसरेल के अंदर घुस्से की लहर दोड़ गए जिस तरह हमास ने हमला करके इसरेल के निहत्थे नागरिकों को भून डाला और महिलाओं, बुजर्गों और इसरेल के सैनिकों को कैद कर गाजा पट्टी ले गए अब इसरेल ने भी बेरहम हमला लेना शुरू कर दिया है बेन्यमिन नेतनियाहू खुद इस पूरे हमले का नेत्रित तो कर रहे है रविवार के दिन नेतनियाहू की दो तज़्वीरें सामने आई हैं जिसमें ये नजर आया कि नेतनियाहू इसरेल की एरफोर्स के दफ्तर के अंदर मौझूद है और घाजा पट्टी के अंदर हो रही बंबार्डिंग पर पूरी नजर और निगाह रखे हुए है घाजा पट्टी के अंदर अब मानवा धिकारों का उलंगन बहुत बड़े पैमाने पर हो रहा है लेकिन इसरेल डेफेंस पूर्स पहले ही ये कह चुकी है कि ये जंग हमास ने शुरू की है इसलिए घाजा के अंदर गिर रही हर लाशों का जिम्मेदार हमास है इस्रेयल के प्रधान मंत्री बेनेमिन नेतन्याहू राजश्री के नाम सम्मोधन के वक्त पहले ही ये कह चुके थे कि अब घाजा पट्टी के लोग कहीं और चले जाएं क्योंकि वो हमास के आखरी आतंकी को तलाश करेंगे इसके लिए चाहे जो भी करना पड़े מה שקרה היום לא נראה בישראל ואני אדאג שזה לא יקרה יותר הממשלה כולה מתייצבת מאחורי ההחלטה הזאת צהל יפיל מיד את כל עוצמתו כדי להשמיד את יכולות חמאס נקה בה עמד חורמה וננקום בעוצמה על היום השחור הזה שם הוללו למדינת ישראל ולאזרחיה लेकिन जहां पर 20 लाग की घनी आबादी हो और जो जगे पूरी तरह से नाकाबंदी में घिरी हो जहां से बाहर निकलने के भी सिर्फ दो दर्वाजी हो और वो भी टोल गेट जैसे ऐसे दुनिया के बड़े क्याद खाने से निकल कर भाग पाना कोई हसी खेल नहीं है दुनिया गाजा पट्टी को एक खुली हवा वाला कैद खाना कहती है गाजा पट्टी सिनाई प्राइद्वीव के उत्तर पूरो में भूमध्य सागर के साथ 363 वर किलोमीटर में फैला हुआ अक्षत रहे गाजा पट्टी का वो बॉडर जो इस्रेल से मिलता है वो बॉर वो वायर और इलेक्ट्रोनिक सर्विलांस के जरिये सुरक्षत एक अभेद्य सीमा की तरह नजर आता है गाजा से बाहर निकलने के लिए दो गेट है पहला गेट इस्रेल की तरफ खुलता है और गाजा का दूसरा गेट एजिप्ट के सिनाई प्रायद्रीप की तरह खुलता है जहां पर इस्रेल का नियंप्रन जादा है और एजिप्ट का खम मैं इस वक्त इस्रेल में मौझूद हूँ और इस्रेल के आर्थिक राजधानी तेल अवीब से गाजा पट्टी 90 किलोमीटर की दूरी पर है गाजा पट्टी से ही हमास की तरफ से इस्रेल पर रोकेट्स और मिसाइल दागे गए गाजा पट्टी दुनिया के सबसे घनी इनसानी आबादी वाले इलाकों में से एक है जहां सिर्फ एक किलोमीटर के दारे में साढ़े पाँच हजार लोग रहते हैं यहां पर बिचली, पानी और खाने पीने के सामान की सप्लाई इन्हीं गेट से होती है लेकिन अब इस्रेयल के लीडिंग न्यूज वेबसाइट दे टाइमस ओफ इस्रेयल ने ये कहा है कि इस्रेयल के उर्जा मंत्री ने आदेश दिया है कि गाजा के अंदर पानी, बिचली, इंधर और खाने पीने की सप्लाई को काट दिया जाए ऐसी स्थिती में यहां रहने वाले 20 लाख लोगों के लिए जीवन का बहुत संकट हो जाएगा अगर देखा जाए तो इस्रेयल ने गाजा के 20 लाख लोगों को नाकबंदी करके गेद लिया है अनुमान है कि घाजा के अंदर 14,44,000 लोग शरनार्थी कैंप्स में रहते हैं संयोक्त राश्री के मताबे घाजा की 65 प्रतिशत से अधिक आबादी गरीबी रेखा के नीचे रहती है घाजा में 50 प्रतिशत लोगों के उम्र 19 साल से कम है घाजा की 3-4 थाई भूमी खेती यो क्या है 16 साल की नाकेबंदी की वज़े से घाजा के अंदर बेरोजगारी की दर 40 प्रतिशत तक है घाजा के अंदर रहने वाले फिलस्तीनियों का दसवा हिस्सा सामानने बरिस्थितियों में छोटी मोटी नौक्रिया करने के लिए हर दिन इस्रैल की यात्रा करता है जहां उन्हें रात भर रुकने की अनुमती नहीं है 1948 में इस्रैल के निर्मान के बाद अगले दो तसकों तक काजा पट्टी पर मिस्ट का कपजा रहा लेकिन 1963 में इसरैल का सिक्स्टे वर में अपने अरब पडोसियों पर जीत केबाद अगले 38 सालों तक काजा पट्टी पर इसरैल ने अपना नियंत्रन पणाय रखा अपने नियंत्रन के दौरान इस्राइल ने गाजा पट्टी के अंदर भी 21 यहूदी बस्तियों का निर्मान किया था लेकिन साल 2005 में अंतराश्वी और घरेलू दबाओ के तहल इस्राइल ने गाजा से लगबद 9000 इस्राइली निवासियों और अपनी आर्मी को गाजा पट्टी से वापिस बुला लिया था जिससे इस इस इलाके पर फिलिस्तीन का राज हो गया लेकिन धीरे धीरे ये पूरा इलाका हमास का गड़ बन गया हमास में अब इस्राइल पर बहुत प्रूर हमला किया है जिसके बाद यहां इस्राइल के हमलों में बड़ी संक्या में फिलिस्तीनी भी मारे जा रही है मौातना, मिन हम 78 तफला, 41 सेड़ा, बादाफा इला तस्जील 2300 जरीह, मिन हम 213 तफला, 140 सेड़ा कमा रसदा मरकज मालूमात फी वजारत तस्छा, अला इन्तिहाकात इस्राइलिया बहाक आवाइलिना दरसल इसरैल, गाजा पर एतने भीशन हवाई हमले इसलिये कर रहा है, क्योंकि वो पूरी तरह से हमास की ताकत को खत्म करना चाहता है क्योंकि अगर इसरायल घाजा के अंदर अपने टैंक ले जाता है तो फिर ये जरूरी है कि अपने टैंकों को बचाने के लिए पहले घाजा पटी के सारे हमास के ठिकाने नश्ट किये जाएं क्योंकि हमास के पास एंटी टैंक मिसाइल भी हो सकते हैं जिसकी वज़े से इसरायल के टैंकों को बड़ा खत्रा भी हो सकता है